आप देख रहे हैं स्वाराज भारक लाई सच कहने का साहस से बनने की अपील की नियोजित सिख्षकों के ऊपर हो रहे हैं नयाय को लेकर बोला कि बिहार सरकार इन सिख्षकों के साथ शलावा कर रही है अगामी विधांसवा चुनाम में ये सभी समर्थकों के साथ मिलकर हराने का काम करीगी भुमिहार प्रहामनों की बात करनी कोई गलत बात नहीं हम उसकी बात करेंगे जिस प्रकार से हरेक समाज का हरेक जाती का अपना एक जातिगत संगठन है एक समाजिक संगठन है जिस संगठन के बैनर तले लोग अपने अपने समाज के आर्थिक, सैक्षनिक, राजनेतिक और समाजिक उत्थान की बात करते हैं उसी प्रकार से हमने भी एक समाजिक संगठन बनाया था जिसके तहट समाज के लोगों को जोड़ा समाज के बीच गया उनकी समस्याओं को समझा लेकिन समाज के लोगों की ही ये पक्षा थी कि पहले समाज संगठी तो हो उसके बाद एक विकल्प दिया जाए चुकि हम उब चुके हैं आजादी से लेकर बाद में 40-45 वर्सों तक हमने कॉंग्रेस को निश्वार्थ समर्थन किया और आप पिछले विगत 20 वर्सों से हम लोग भाजपा को समर्थन करें आज के दोरे का मुक्षारा आज से हम लोगों ने पूरे बिहार में राष्ट्रिय जंजन पाटी का सदसता अवियान चलाया है बढ़िया माजगदंबा के प्रांगण में जाकर उनसे आशिरवाद प्राप्त करके हम लोग मुकामा भगवान परसुराम के मंदिर में गए वहां भी आशिरवाद प्राप्त किये और हमारा लक्ष है कि आने वाले अगले नबे दिनों में बिहार में दस लाख ओफलाइन और दस लाख ओनलाइन सदसे बनाएंगे ओनलाइन सदसता भी आज से सुरू कर दी गई है www.rjjp.org यह हमारा विबसाइट है और ओफलाइन सदसेता हम लोग गाओं गाओं जाकर कर रहे हैं जो लोग बिहार से बाहर रहे हैं आप मीडिया बंदों के माध्यम से हम उनसे गुजारिस करेंगे कि आप तक अगर ओफलाइन सदसेता नहीं पहुंच रही रसीद नहीं पहुच रहा है तो आप इंटरनेट के माध्यम से ओनलाइन सदसेता ले सकते हैं हमारे विबसाइट को लाकर ले सकते हैं अगामी बिधान सवाह में क्या रहेगा आप बिहार के 243 सीटों से हम लोग चुनाव लड़ेंगे और मजबूती के साथ लड़ेंगे जिनके जिनके साथ में भी विगत जो वर्तमान सरकार से पहले जो पंद्रे वर्स जिनकी सरकार रही और वर्तमान में जो सरकार है पिछले पंद्रे वर्सों से जो भी इनके सिकार हुए हैं जिने भी इनोंने ठगा हैं उन तमाम लोगों की आवाज बनेंगे जो भी वन्चित हैं जो भी आज सरकारी उपेक्षा के जद में पहुंचे हुए हैं हम उनकी आवाज बनेंगे और खास करके युवाओं से अपील करना चाहेंगे कि आपके भीतर अगर अभी भी विहार बदलने को लेकर अगर कोई मंसा नहीं है अगर कोई विजन नहीं है तो यह बड़े अफसोस की बा आपको जानेकारी होगी उनहत्तर सिक्षक तो बीमारी से और भूग से मर गए और कारण केवल यही रहा है कि वो उपेक्षा की जद में आप किसी की हकमारी किजेगा किसी की रोटी या दाल रोटी जो चल रहा है उसका परिवार का भरण पोशन हो रहा है बड़ा-बड़ा सपना आप दिखाते हैं चुराओं के टाइम में यह नियोजन क्या होता है यह नियोजन नीती क्या होती है यह केवल चलावा है और आज जो लोग भी सिक्षकों के पक्ष में आवाज उठा रहे हैं उन्हें दर दिखाकर उन्हें भै दिखाकर उन्हें लालच और लोब देकर उनके आवाज को दबा दिया जा रहा है लेकिन हम आप मिडिया बंदों के माद्देम से अपील करते हैं कि बहुत जल्दी हम लोग एक बड़े रन्निती के तहत बिहार के 38 जिला में तमाम नीयोजित शिक्षकों की लडाई को मजबोती से जमीन पर लड़ेंगे और हमें लगता है कि झो प्रहμαस्त्र इस्तेमाल करके नीयोजन निती का इस्तेमाल करके नितीज जी पिछले डेड़ दसक से सत्ता में हैं वही प्रहमास्त्र इनके लिए अब सबसे बड़ा काल बनने वाला है और साइध यही प्रहमास्त्र इनको 2020 के चुना में सत्ता से उखाड भी फ्यकेगा ऐसे अनकई खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें सब्सक्राइब करें अपने कमेंस दें और हाँ बल आइकन क्लेक करना ना भूलें धन्यवाद